अगर आपके दस से बारा हजार रुपे तक के बजट में आ जाए अगर ऐसा कोई स्मार्ट फोन देख रहे हैं तो पोको ने अपना एक नया स्मार्ट फोन लौंच किया दोस्तो यहां पे पोको M6 Pro 5G के अगर डिजाइन की बात करें फ्लैट सर्फेश के साथ यह आपको देखने के लिए मिल रहा है जिसमें आपको ड्यूल कैमरा सेट अप देखने के लिए मिल रहा है एक LED फ्लैस के लिए मड्यूल अलग से दिया गया और यहां पे पीछे पोको की ब्रेंड यानि नेम भी आपको देखने के लिए मिल जाता है कर वेजिज और सिल्म डिजाइन के साथ यह फोन आपको देखने के लिए मिल रहा है इसमें आपको 6.79 इंच का फुल एजडी प्लस डिस्प्लेइट का रिफ्रेश रेट 240 हर्ट का टच सेंपलिंग रेट और जैसा मैं ने शुरूर में बदाया आपको इसमें आपको ड्यूल कैमरा सेटप देखने के लिए मिल रहा है 50 Mpx का प्राइमरी केमरा टू Mpx का सेकंडरी केमरा और यहां पर 8 Mpx का फ्रंट सेल्फिश शूटर आपको देखने के लिए मिल जाता है बैकसाइड में एक LED लाइट भी आपको दी जा रही है आप यहां पे अगर बैटरी की बात कीज़े तो 5000 वेच की बड़ी बैटरी यहां पे देखने के लिए मिल रहे है 18 वोट की फास्ट चार्जिंग की सपोर्ट के साथ यूइस्बी टाइप सी पोर्ट आपको देखने के लिए मिलता है आई पी 53 रेटिंग के साथ यह नहीं डॉस्ट एन स्प्लश रेस्टेंस से रहने वाला है निकल के आया इसका और साइड मांटेड फिंगर्बिंट सेंसर इसमें आपको देखने के लिए मिलता है वैसे तो यहां पे इसका प्राइस निकल के आया है 14,999 रुबीज लेकिन यहां पे HDFC और ICIC का कार्ड अगर आपके पास है तो इंस्ट 2,000 रुबीज का डिसकाउंट तो देखने के लिए मिलेगा और यह आपको डिसकाउंट के बाद 12,999 रुबीज देखने के लिए मिल रहा है दोस्तों आपको पोको के स्मार्टफोन कैसे लगते हैं अगर आपने पोको का स्मार्टफोन यूज किया तो अपने एक्सपीरियंस हमें कमेंट सेक्शन में झाल झाल झाल